नमस्कार दोस्तों स्वाकत आपका न्यूज अपडेट विद पीसी में आज की इस रिपोर्ट में हम बात करेंगे कि एक जून से गूगल बंद कर रहा है अपनी मुट सर्वीस अब गूगल यूजर्स से चार्ज लेगा कितना चार्ज लेगा उसी के बारे में इस रिपोर्ट में हम जानेंगे वीडियो को अंतक देखेगा अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करें अब यूजर्स को देना होगा चार्ज गूगल की ओर से गूगल फोटू के क्लाउड इस्टोरेज के लिए चार्ज वसूला जाएगा अगर आप गूगल ड्राइव या फिर किसी अन्य जगे अपनी फोटू और डेटा को इस्टोर करते हैं तो इसके लिए आपको चार्ज देना होगा कमपनी की तरफ से पहले ही इसका ऐलान कर दिया गया था गूगल एक जून से अपनी मुक्त सर्विस बंद करने जा रहा है दरसल गूगल की तरफ से गूगल फोटू मुक्त क्लाउड इस्टोरेज की सुईता एक जून दो जारिकी से बंद कर रहा है मतलब अब Google की और से Google Photo के Cloud Storage के लिए चार्ज वसूला जाएगा अगर आप Google Drive या फिर किसी अन्य जगे अपनी Photo और डेटा को स्टोर करते हैं तो इसके लिए आपको चार्ज देना होगा कमपनी की तरब से पहले ही इसका एलान कर दिया गया था आउनलाइन Photo और वीडियो स्टोरेज के लिए देना होगा चार्ज मौजुदा वक्त में गूगल की तरब से ग्राइकों को अनलिमिटेड मुप्त स्टोरेज की सुईदा दी जा रही है जिससे यूजर अपनी Photo या अन्य डॉकुमेंट को आउनलाइन स्टोर कर सके जिसे इंटरनेट के माध्यम से कहीं भी अक्सेस कर पाएंगे हलांकि गूगल की तरब से ग्राइकों को 1 जून 2021 से मात्र 15 GB मुप्त क्लाउड इस्टोरेज की सुईदा दी जाती है यूजर अगर इससे ज़्यादा Photo या डॉकुमेंट को आउनलाइन स्टोर करना चाते हैं तो उन्हें चार्ज देना ही होगा कितना देना होगा चार्ज अगर यूजर को 15 GB से एक्स्ट्रा डेटा की जरत होती है तो उन्हें परतिमा के हिसाब से 1.99 डॉलर यानी 146 रुपे चार्ज देना होगा कंपनी की तरब से इसे गोगल वन नाम दिया गया है जिसका वार्शिक सब्सक्रिप्शन चार्ज 19.99 डॉलर करीब 1464 रुपे है यूजर्स को नई फोटो और वीडियो को इस्टोरज के लिए चार्ज देना होगा पुराने फोटो पहले की तरह सुरक्सित तरीके से इस्टोर रहेंगी तो इस रिपॉर्ट में हमने जाना कि गोगल अब चार्ज वसूल लेगा अगर आपको ये रिपॉर्ट पसंद आईए तो इसे लाइक करें शेर करें चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सस्क्राब जरूर कीजिएगा आप देख रहेंगे न्यूज अप्टेट विद पीसी थेंक यू